डियर स्टूडेंट्स, चलिए हम लोग चलते हैं आज टेंथ क्लास के लिए मैथ सब्जेक्ट को पढ़ना शुरू करते हैं। तो टेंथ क्लास में जैसा कि आपको पता है, हम लोगों ने अभी AP पढ़ रहे थे। हम लोग कौन सा चैप्टर अभी चल रहा था? AP, जो हम लोग फॉलो कर रहे थे NCERT बुक को, ठीक है। और हम लोगों ने एक्सरसाइज 5.2 तक के क्वेश्चंस को अच्छे तरीके से डिस्कस किया, हर एक क्वेश्चंस को सॉल्व किया। अब आइए बढ़ते हैं हम लोग एक्सरसाइज 5.3 की तरफ, ठीक है, 5.3 की तरफ। अब एक्सरसाइज 5.3 में चूँकि आप जानते हैं कि कोई भी एक्सरसाइज शुरू करने के पहले हम लोग उससे रिलेटेड क्वेश्चन ज़रूर पढ़ते हैं जो आने वाले एक्सरसाइज में हम लोगों को मिलने वाला होता है। It means जो एक्सरसाइज 5.3 में हम लोगों को मिलने वाला है, आज हम लोग उसको थ्योरी के सेक्शन में उसको पढ़ डालेंगे। और थ्योरी का मतलब क्या है कि जो आने वाले एक्सरसाइज में क्वेश्चन है उससे रिलेटेड कुछ क्वेश्चंस को हम लोग एग्जाम्पल के तौर पे समझें, कुछ फार्मूला है उस फार्मूला को पहले पढ़ लें, ठीक है। तो एक्सरसाइज 5.3 का कुछ रूल्स है, कुछ फार्मूला है, कुछ एग्जाम्पल्स है। तो आज का क्लास बहुत इंपॉर्टेंट है, क्योंकि आज अगर क्लास में अगर आपको समझ नहीं आएगी चीज़ें तो आने वाली जो 5.3 एक्सरसाइज है इसमें आपको प्रॉब्लम होने लगेगी। तो इसलिए आप इस क्लास को अच्छे से ध्यानपूर्वक देखिए, समझिए, फिर सॉल्यूशन कीजिए, ठीक है। तो चलिए स्टार्ट करते हैं हम लोग। जैसा कि आपको पता होगा, हम लोग AP के बारे में पढ़ रहे थे, लेकिन आज जो पढ़ेंगे वो बहुत इम्पोर्टेंट AP के nवे पदों का योग के बारे में पढ़ेंगे। जी हाँ, आप सही सुन रहे हैं, सही देख रहे हैं, योग। योग का मतलब होता है जोड़, योग का मतलब जोड़। अब कुछ एग्जाम्पल्स के बेसिस पे हम लेकर आपको समझाते हैं कि हम कहना क्या चाह रहे हैं। जैसे एग्जाम्पल, सबसे पहले हम ये बोले कि 2 4 6 8 10 12, ये क्या है? AP में है, का योग ज्ञात करें, का योग ज्ञात करें। तो आप सिंपल वे में क्या करते हैं, सर ये तो बहुत सिंपल है। क्यों? क्योंकि 2 से लेकर 12 तक हमें करना है। 2 4 6 8 10 12 को जोड़ो। आप क्या करते हैं, 2 प्लस 4 प्लस 6 प्लस 8 प्लस 10 प्लस 12, राइट आंसर is छः छः बारह, आठ बीस, दस तीस, बारह बयालीस।
कर लिया आंसर, आपका सही भी हो गया, नो डाउट, कोई प्रॉब्लम नहीं। लेकिन प्यारे दोस्तों, अगर एक हम एग्जाम्पल में और क्वेश्चन लेते हैं, जरा इस क्वेश्चन को देखिएगा। ये क्वेश्चन कैसा है? चार है, छः है, आठ है, दस है, ऐसा करते करते पाँच सौ तक है। कहाँ तक है? पाँच सौ तक है। तब बोल रहा है का योग ज्ञात करें, योग क्या होगा। अब आपको समझ में आ रही चीज़ें कि अब कितना मुश्किल होगा। जरा चार प्लस छः प्लस आठ प्लस दस प्लस ऐसे कर कर के बारह प्लस चौदह प्लस सोलह करके कितना जोड़ना टफ है। आप इन चीज़ों को समझ पा रहे हैं अच्छे से। तो कुल मिलाकर हम यही बात बताने वाले हैं कि AP में रहे, क्योंकि ये सब सभी क्या है, AP में है, आगे बढ़ रहा है समान रूप से। AP का पहचानने का नियम भी हम लोग देखें, सब में जो सार्वंतर होता है वो क्या होता है, बराबर होता है, ठीक है। तो इसलिए AP हम लोग सीख चुके हैं। AP का आज योग के बारे में हम लोग सीखने वाले हैं कि AP का योग क्या होता है। जैसा कि आपको पता है, हम लोग पहले एक्सरसाइज में, इसके पिछले वाले में ए एन का फार्मूला सीखे थे। ए एन का फार्मूला क्या था? A plus N minus one into D. वैसे ही आज एक और नया फार्मूला यूज होने वाला है, एस एन का। एस एन का फार्मूला होता है N by two, N by two, two A plus N minus one into में डी। प्यारे दोस्तों, ये एक ऐसा फार्मूला है जो आपको काम करेगा AP के जोड़ को ज्ञात करने में। ये एक अच्छा फार्मूला है, इसको हम लोग एस एन बोलते हैं। एस एन को बोलते क्या है? एनवें पदों का योग, एनवें पदों का योग, ठीक है। इसको एस एन से सूचित किया जाता है। और एन का तो मतलब जानते ही हैं, पदों का, पदों की संख्या। ए का मतलब आप पहले से जानते हैं, प्रथम पद। डी का मतलब पहले से जानते हैं, सार्वंतर, ठीक है ना। तो इन चीज़ों को आप पहले से ही जानते हैं। अब हम लोग का एक नया चीज़ आ गया है, जैसा कि देख पा रहे होंगे एस एन। एस एन मतलब, एस एन मतलब AP का जोड़ का फार्मूला, AP का जोड़ का फार्मूला। अब यहाँ पे देख पा रहे होंगे, इसी को हम या करके ऐसे लिख सकते हैं क्या, S N is equal to N by two bracket, इस वाले जो टू ए है इसको ए प्लस ए भी तो कर सकते हैं। ए और ए मिलकर कितना ए हुआ, टू ए प्लस N minus one into में डी, ऐसा लिख सकते हैं ना भाई इसको, वैसे लिखा। अब आप क्या कीजिए, यहाँ से यहाँ तक की चीज़ों को देखिए एक बार, देख पा रहे हैं क्या है, a plus N minus one into D, इसी को तो हम लोग ए एन भी लिख सकते हैं, देख पा रहे होंगे। तो इसीलिए एक और फार्मूला है दोस्तों, S N is equal to, इसी से आया है formula N by two A plus A N, उसके जगह पे हम लोग ए एन रख दिए, उसके जगह पे कितना रख दिए, ए एन, ठीक है। आप देख पा रहे हैं, यानी कि कुल मिलाकर हम ये बात बताना चाहते हैं कि एस एन का दो फार्मूला आपके सामने है। एक एस एन का फार्मूला कौन सा है, N by two two A plus N minus one into D. एक एस एन का फार्मूला क्या है, N by two into A plus A N, ठीक है। यानी कि दो फार्मूला है जोड़ का, देखिए जोड़ का दोनों ही फार्मूला है। और ये कब यूज करना है, जब ए रहे, डी रहे, एन रहे। लेकिन ये वाला कब इस्तेमाल करना है, जब एन का वैल्यू और ए का वैल्यू और ए एन का वैल्यू, तीन चीज पता रहे। तो कुल मिलाकर हम ये बात बताना चाहते हैं कि जैसा सिचुएशन रहेगा, जैसे अंतिम पद ए एन का वैल्यू पता है, एन का वैल्यू पता है, तो ए का वैल्यू निकाल लेंगे, कोई प्रॉब्लम नहीं है, ठीक है। तो कुल मिलाकर हम ये बात बताना चाहते हैं कि हम लोगों का एक फार्मूला और याद रखना ज़रूरी है। जैसे कि ए एन का फार्मूला अंतिम पद के लिए हम लोगों को फार्मूला चाहिए था, वो हम लोग याद कर लिए हैं, इतना सारा क्वेश्चन किए, इतना सारा प्रैक्टिस किए क्वेश्चन का कि वो ऑलरेडी याद हो गया। वैसे भी दोस्तों ये भी हम लोगों को याद हो जाएगा, एस एन बराबर कोई एक ठो भी फार्मूला याद रख लीजिए, कोई एक से भी बनेगा और दोनों याद हो जाएगा तो अच्छी बात है, ठीक है। अच्छा, एक चीज़ और हम लोग भूल गए थे पिछले क्लास में, वो क्या भूले थे ज़रा हम आपको यहाँ पे बता देते हैं, क्योंकि किसी किसी किताब में आपको ये चीज़ भी मिलेगा। जैसा कि साथियों हम बताए थे कि अंतिम पद को हमेशा ए एन से सूचित करते हैं, ए एन। और ए एन कैसे लिखते हैं, बहुत सारे लोग ए एन ऐसे लिखते हैं। भाई तुम्हारा ए एन लिखने का तरीका गलत है, तुम ए लिखो फिर छोटा एन लिखो उसके नीचे, ठीक है। हम आपको क्या बोले थे कि अंतिम पद को ए एन से भी सूचित किया जाता है, हम आपको बताना भूल गए थे। तो आप एक चीज़ जानिए कि ए एन को हम लोग एल से भी सूचित करते हैं, छोटा एल, एल फॉर लायन मतलब शेर, ठीक है। तो शेर से नहीं सूचित करते हैं, एल से सूचित करते हैं, ध्यान रखिएगा। अंतिम पद को एल से भी सूचित किया जाता है, ठीक है। इसलिए हम ये बोल सकते हैं कि एस एन बराबर क्या N by two into A plus L भी हो सकता है, तो जी बिल्कुल हो सकता है, ये भी फार्मूला चलता है, क्योंकि यही ए एन के जगह वाला को हम यहाँ पे एल कर दिए हैं, ठीक है। तो कुल मिलाकर एस एन का फार्मूला समझ गए। अब जरा चीज़ों को फार्मूला को देख लेने से या किसी भी चीज़ को सिर्फ देख लेने से आपका प्रॉब्लम सॉल्व नहीं होता है। इसको करने के लिए हम लोग कुछ एग्जाम्पल्स करते हैं। तो चलिए कुछ एग्जाम्पल्स में हम लोग क्वेश्चन देखते हैं। तो पहला एग्जाम्पल कुछ इस तरीके का है। क्या है भाई? तो minus ten, minus eight, minus six, minus four, और ये AP आगे बढ़ते गया बढ़ते गया, फिर बोल रहा है कि दस पदों तक योग ज्ञात कीजिए। दस पदों तक क्या कीजिए? योग ज्ञात करें, ठीक है। देख पा रहे हो क्वेश्चन दिख रहा है, क्या AP है? तो माइनस दस, माइनस आठ, माइनस छः, दस पदों तक निकालना है। सबसे पहले दोस्तों यहाँ पे जब भी आप सॉल्यूशन करेंगे सबसे पहले देखिए कि ये जो AP है इसका करना क्या है, तो योग निकालना है। योग यानी कि जोड़। तो हम लोगों का तो जोड़ का फार्मूला याद है, एस एन बराबर N by two into two A plus N minus one into D. तो यहाँ पे आप क्या क्या लिखिएगा, यहाँ दिया है, ये सब देखिए सिस्टमेटिक तरीका होता है मैथ्स बनाने के लिए। क्या क्या दिया है, तो ए का वैल्यू लिखिए, प्रथम पद कितना है माइनस दस, सार्वंतर को डी से सूचित करते हैं, और सार्वंतर कैसे निकालते पता, तो बाद वाला में से पहले वाला। अब कोई सा भी बाद वाला पकड़ लो, हम माइनस छः पकड़े, घटाव किया जाता है उसके पहले वाला, तो माइनस छः के पहले वाला क्या है माइनस आठ। तो इस तरीके से माइनस छः और ये माइनस माइनस प्लस आठ, तो कुल मिला के टू बन गया, ठीक है। तो यहाँ से आप देख पा रहे हैं ए और डी का पता चल गया। अब यहाँ पे देख पा रहे होंगे, सवाल को अच्छे से पढ़िए, इतना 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 को दस पदों तक निकालना है। अब दस पदों बोल रहा है तो कुछ लोगों को ये समझ नहीं आता कि सर ये एन का मान हुआ कि एन का मान हो गया, क्योंकि हम क्या बोलते हैं, ये प्रथम पद हुआ, एक पद, दो पद, तीन पद, चार पद, वैसे ही कई गो पद का निकालना है, दस गो पद का निकालना। तो जब दस गो पद का निकालना तब हम उसको बोलते हैं एन का मान, यानी कि यहाँ पे एन का वैल्यू दे दिया दस, ठीक है।
अगर एन कब होता, जब ऐसे मान लिया कि माइनस दस, माइनस आठ, ऐसे करते करते दस तक सिर्फ लास्ट हो जाता, तब हम बोल देते थे कि यहाँ पे अंतिम पद है, लेकिन दस पदों लिखा है इसलिए एन का वैल्यू हो गया दस। जब इतना हो गया तो हमें क्या निकालना है यहाँ पे, योग। तो जब योग निकालना है तो यहाँ पे अब एस एन का फार्मूला लगा दीजिए, एस एन बराबर N by two, two A plus N minus one into में डी। तो यहाँ पे एन के जगह पे ten by two, two A, तो ए के जगह पे कितना रखना, माइनस टेन। तो अच्छे से रखेंगे हम लोग चीज़ों को, माइनस टेन रख दिया, फिर प्लस एन माइनस वन, तो एन के जगह पे कितना, ten, ten minus one bracket into D का वैल्यू कितना है भाई, टू, तो यहाँ टू, टू कर दिया, ब्रैकेट बंद। यहाँ पे देख पा रहे होंगे दो से कितनी बार में कटेगा, पाँच बार में, तो यहाँ लिख दिया पाँच इज इक्वल ब्रैकेट, यहाँ पे टू है और यहाँ पे माइनस टेन है, तो ये दोनों का मल्टीपल प्लस माइनस क्या होता है, माइनस, और टेन टू जा ट्वेंटी प्लस टेन में से वन गया नाइन, और नाइन को टू से मल्टीपल किया एटीन। तो इस तरीके से पाँच माइनस बीस और अठारह मिलके कितना हुआ, माइनस दो, तो इसको हम लोग माइनस दो से मल्टीपल कर लेंगे तो टोटल मिलके माइनस टेन हो गया। यानी कि हम लोगों का जो आंसर आ गया वो कितना आ गया, माइनस टेन। तो आप बिल्कुल कितने लोग तो ये घर हड़बड़ा रहे होंगे कि सर जोड़ने के बाद चूँकि हम लोग तो यहाँ योग निकालें तो योग कभी भी माइनस में आ सकता है। हाँ भाई क्यों नहीं आ सकता है। ज़रा हम आपको बोलें कि चार और माइनस तीन को जोड़ना है, क्योंकि माइनस तीन को और चार को जोड़ना है, हम जोड़ जोड़ रहे हैं, तो चार माइनस तीन का मतलब हुआ कि एक, ये तो प्लस में आ गया। अगर हम यही बोलते हैं कि तीन और माइनस चार को जोड़ना है, तब आपका आंसर क्या आता है, माइनस एक आता है। तो कभी भी ऐसा निगेटिव नहीं सोचना है, हम लोगों को कुछ भी आ सकता है, ठीक है। अब एक और एग्जाम्पल लेते हैं कि अगर कुछ इस तरीके का क्वेश्चन आएगा तो हम लोग कैसे सॉल्यूशन करेंगे, ठीक है। जैसे अगला एग्जाम्पल है कुछ इस तरीके का, एग्जाम्पल नंबर ये टू है। सब क्वेश्चन हम आपको टाइप करके दिखाते हैं, अलग-अलग टाइप्स की क्वेश्चन, कि अगर कैसा कैसा क्वेश्चन रहेगा तो क्या निकालना है। क्वेश्चन नंबर टू कुछ इस तरीके का है, चार प्लस छः प्लस आठ प्लस दस plus dot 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 plus hundred, ठीक है। इस तरीके की क्वेश्चन है।
अब इस तरीके की क्वेश्चंस में आपको खुद समझना चाहिए कि हम लोगों का जो काम करना है, यहाँ पे इसको देखकर क्या पता चल रहा है कि हमें AP दिया हुआ है ना भाई, चार है, छः है, आठ है, दस है, फिर सौ तक ऐसा ही है, और बीच बीच में क्या है, बीच में प्लस है। तो इसको देखकर आपको पता चलना चाहिए कि हमें करना क्या है, इसको जोड़ना है कहाँ तक, सौ तक। समझ पा रहे हैं? यानी कि ऐसे सवालों में आपको बोलेगा नहीं कि इसका योग ज्ञात कीजिए, आपको देखकर भी पता होना चाहिए कि यहाँ पे जोड़ है तो भाई जोड़ना ही है, ठीक है। अब जोड़ना है तो किसका जोड़ है, तो AP का, क्योंकि चार दो छः, छः दो आठ, आठ दो दस, ऐसे करके दो दो बढ़ रहा है, यानी कि सार्वंतर सेम है। तो कुल मिलाकर यहाँ पे जोड़ना है तो यहाँ पे क्या दे दिया, तो यहाँ, यहाँ दिया है, लिखेंगे दिया है, क्या दिया है, तो ए का वैल्यू फोर, क्योंकि प्रथम पद फोर है, चार से स्टार्ट हो रहा है। अंतिम पद कितना है, अंतिम पद सौ तक लास्ट है तो सौ, और डी सार्वंतर तो बाद वाला में से पहले वाला घटाया जाता है, तो आप आठ में से छः घटाओ, चाहे तो दस में से आठ घटाओ, उसके पिछला वाला घटाया जाता है, तो आठ माइनस छः दो। अब यहाँ भी क्या निकालना है, एस एन निकालना है, ठीक है। अब सबसे पहला तुम जब एस एन का फार्मूला लगाओगे, देखो गलती करो, आप गलती करो तभी सीख पाओगे। एस एन निकालना है क्योंकि जोड़ना है ना भाई, तो जोड़ का फार्मूला तो हमको लगाना है, कौन सा, N by two, two A plus N minus one into D, यही फार्मूला लगाना है। और जब ये फार्मूला लगाना है दोस्तों, तो सबसे पहले तो तुमको एन का पता नहीं है वैल्यू। देखो कैसे तुम फंसते हो एग्जाम में या फिर मैथ्स में, और यही चीज़ फंस जाते हो तो तुमको लगता है कि मैथ्स बहुत जटिल है, मैथ्स समझ में नहीं आता, कैसे करें क्या करें, है ना। आप सोचो कि हमें तो एस एन निकालना है, अब एस एन का तो फार्मूला यही है, ए का तो मान पता है, ठीक है रख देंगे, डी का मान पता है रख देंगे, लेकिन एन का वैल्यू कहाँ से लाएंगे, कैसे पता होगा। तो देखो आप मैथ्स के स्टूडेंट हो और मैथ्स बना रहे हो तो आप अब आपको सर्च करना पड़ेगा, जैसे वैज्ञानिक लोग किसी भी चीज़ को सर्च करते रहते हैं। आपको पता होगा इस लॉकडाउन में कोरोना महामारी के, के कारण अभी सभी चीज़ें लॉकडाउन में हैं और हम लोग घर पे बैठे हैं ना, पता है कितने वैज्ञानिक लोग दिन रात एक करके कोरोना का जो वैक्सीन है उसको ढूँढने में लगे हैं सभी वैज्ञानिक, जितने भी रिसर्च हैं इंटरनेशनल लेवल का, नेशनल लेवल का, है ना। तो उसी तरीके से अब आप सर्च करो कि हमको तो निकालना है हर हाल में, अब निकलेगा तो इसी फार्मूला से, यही तो फार्मूला है। और लेकिन अब उसके पहले तो एन का वैल्यू चाहिए, तो अब लिखाना, यहाँ पे लिखना पड़ेगा, चूंकि ए एन का जो फार्मूला है दोस्तों क्या है, A plus N minus one into D. देखो आप जो फार्मूला पढ़ लेते हो ना, ऐसा नहीं समझो कि उसका यूज ही नहीं है, यूज है और बढ़िया यूज है, है ना। अब आप इसका यूज कर लो, ए एन का वैल्यू कितना दिया सौ, तो उसके नीचे लिख दो सौ इज इक्वल टू ए का मान कितना दिया चार, यहाँ पे रख दो आप चार प्लस एन का तो मान निकालना है, एन का एन छोड़ दो, N minus one into D का वैल्यू कितना सवाल में दिया दो, ठीक है। यानी कि इस फार्मूले का यूज करके आप एन का वैल्यू निकाल लो, यानी कि यहाँ हो जाएगा सौ बराबर चार प्लस दो को एन से मल्टीप्लाई करो टू एन माइनस टू को वन से मल्टीप्लाई करेंगे टू, तो टोटल मिला के कितना हो जाएगा सौ बराबर चार में से दो गया दो प्लस दो एन, इधर प्लस में दो है, इधर जाएगा किसमें होगा सौ माइनस दो बराबर दो एन, तो सौ में से दो गया कितना अंठानवे बराबर टू एन, इसलिए एन का जो वैल्यू होगा अंठानवे में हम लोग क्या करेंगे टू से डिवाइड कर देंगे, तो कितनी बार में होगा फोर्टी नाइन। तो एन का वैल्यू तो अब पता चल गया ना भाई फोर्टी नाइन। अब क्या करो तुम, अब लिखो, अब एस एन बराबर फार्मूला लगा दो। एस एन बराबर कौन सा फार्मूला, वही N by two two A plus N minus one into D. तो यहाँ से हम एन का वैल्यू कितना रखेंगे, जितना आया है, कितना आया है उनचास, तो यहाँ उनचास बटा दो, दो गुने ए, ए का मान कितना, यहाँ से देखिए ए का वैल्यू फोर, तो यहाँ four plus N minus one, तो एन का वैल्यू तो उनचास आया, तो उनचास माइनस एक इंटू डी, डी का वैल्यू कितना है दो, तो दो रख दिया। अब इसको अच्छे से सॉल्यूशन करने आना चाहिए। उनचास बटा दो, उनचास बटा दो, दो चौका आठ प्लस उनचास में एक गया अड़तालीस गुना में दो, देख लो भाई, उनचास बटा दो बटा आठ प्लस अड़तालीस दूना छियानवे, छियानवे और आठ को जोड़ेंगे कितना होगा, उनचास बटा दो गुने इसको इसको जोड़ेंगे एक सौ चार होगा, और ये दो से बावन बार में कटेगा, और उनचास को बावन से मल्टीप्लाई कर देंगे, जितना आएगा वो आंसर। यानी कि कुल मिलाकर हम आपको तरह तरह की क्वेश्चंस को देकर आपको ये हम समझाना चाह रहे हैं कि दोस्तों ऐसा भी क्वेश्चन मिलेगा तो आपको थकना नहीं है, हारना नहीं है, आपको जोड़ देना है, ठीक है। किसी भी हर हाल में आपको फार्मूला लगाना। और यार सिंपल तो है, दो ही फार्मूला तुमको तो मिला, एन का एक ठो दिए हैं फार्मूला, एगो आज दे दिए एस एन का फार्मूला। एस एन का काम है जोड़ने का और एन का काम है कि जो कुछ घट रहा है उसको पूर्ति करने का। जैसे यहाँ एन का वैल्यू नहीं था और जोड़ में हमको एन का वैल्यू यूज होना था, तो इसलिए हम लोग एन का इस्तेमाल कर लिए, ठीक है। चलिए आगे बढ़ते हैं और एक क्वेश्चन की तरफ और बढ़ते हैं और फिर देखते हैं कि क्या करेंगे। तो एक और एग्जाम्पल के क्वेश्चन लेते हैं। पहला एग्जाम्पल, थर्ड एग्जाम्पल है ना। चलिए इसमें दिया है ए बारह का मान तेरह, ठीक है। अब आप समझिए कि ये क्या दिया है, कॉमा डी का मान दिया आपको तीन, तो पूछा जा रहा है कि ए का मान बताइए तथा एस बारह का मान बताइए। अब बहुत बड़ा टफ चीज़ है, क्योंकि आप जब आप ऐसे सवालों को सॉल्यूशन नहीं सीखेंगे, ये आपके लिए क्या बन जाएगा, टफ बन जाएगा। और हालांकि कोई भी दुनिया में कोई चीज़ अब टफ नहीं होता है, लेकिन ये बन
देख रहे होंगे यहाँ पे जो ए ट्वेल्व का वैल्यू दिया है थर्टीन, डी का वैल्यू दिया है तीन, तो ए का वैल्यू और एस ट्वेल्व का वैल्यू निकालना है। अब ये समझ में नहीं आ रहा है कि ए ट्वेल्व तो क्या मतलब है। आप समझिए, हम लोग ए एन तो पढ़े हैं, ए एन का मतलब क्या होता है, तो ए एन का मतलब होता है एनवें पद या फिर इसी को बोलते हैं अंतिम पद, ठीक है। तो इसका मतलब ये हुआ, यहाँ पे जो दिया है, क्या दिया है अच्छे से देखिए, तो ए ट्वेल्व का वैल्यू दिया है थर्टीन, डी का वैल्यू दिया है तीन, तो ए का वैल्यू और एस ट्वेल्व का वैल्यू हमें क्या करना है, निकालना है, ठीक है। तो आप इन चीज़ों को अच्छे से ज़रा देखिए तो पता चल रहा है कि दिया है, क्या दिया है भाई, दिया है ए ट्वेल्व बराबर तेरह। इसी को तो हम लोग क्या बोल सकते हैं, बारहवें पद ना, बारहवें पद बराबर तेरह। और बारहवें पद का मतलब क्या होता है, तो हम हमेशा सीखे हैं कि जितना पद बोलता है उससे एक कम, मतलब A plus eleven D is equal to thirteen, ठीक है। तो यहाँ से आप देख पा रहे होंगे कि ए का वैल्यू तो एक छोड़ देंगे और डी का वैल्यू सवाल में दिया कितना, तीन, तो यहाँ ग्यारह गुना तीन इज इक्वल टू तेरह। कुल मिलाकर कितना हुआ, ए प्लस ग्यारह को तीन से गुना करेंगे तैंतीस इज इक्वल टू तेरह, ठीक है। अब इधर प्लस में तैंतीस है, उधर जाएगा तो माइनस तैंतीस होगा, तो ए बराबर कितना हो जाएगा, तेरह माइनस तैंतीस, इसलिए ए का जो वैल्यू होगा वो माइनस बीस हो गया। यानी ए का भी वैल्यू निकालना है, ध्यान दीजिए, और एस ट्वेल्व का भी वैल्यू निकालना है। अब हम लोग ए का वैल्यू निकाल लिए तो एस ट्वेल्व भी निकालना है, तो अब इसका मतलब क्या है ज़रा ये समझिए। तो हम लोग जानते हैं कि S N is equal to जो फार्मूला होता है N by two into two A plus N minus one into D होता है ना, अभी हम लोग सीखे। अच्छा, इस एस एन, एन का मतलब क्या, एनवा पद का जोड़, यानी एस का मतलब होता है सम, सम मतलब जोड़, ठीक है। कितना पद का भाई, तो एन पद का। अब एन पद का जोड़ है, इसका मतलब है कि वैसे ही आप यहाँ पे देख पा रहे होंगे एस ट्वेल्व निकालना है, तो यहाँ पे एस ट्वेल्व निकालना है तो हम लोग क्या करेंगे, ट्वेल्व बाई टू करेंगे, क्योंकि फार्मूला क्या होता है, एस एन जितना पद का निकालना होता है उतना ही बट्टा दो करते हैं। तो यहाँ पे एस ट्वेल्व देख रहे हैं, तो एस ट्वेल्व देख रहे हैं तो ट्वेल्व को हम लोग बट्टा में दो करेंगे। इसका मतलब ये हुआ कि यहाँ पे एस एन का फार्मूला एन बाई टू हुआ, तो एस एन का मतलब जितना का अगर एस एन दिया रहेगा, एस यहाँ पे पंद्रह दिया रहता तो हम लोग यहाँ पे पंद्रह बटा दो करते हैं, एन का वैल्यू हो जाता, यानी कि यहाँ इसके लिए एन का वैल्यू दिखा दिया बारह, ठीक है। क्यों, क्योंकि उसके नीचे बारह दिया है, तो एन का हो गया बारह, तो एस बारह का फार्मूला एन बाई टू यानी कि बारह by two into two into A, two A plus N minus, तो ए का वैल्यू माइनस बीस, तो ए का वैल्यू माइनस बीस प्लस एन माइनस वन यानी कि आप देख पा रहे होंगे बारह माइनस एक इंटू में डी, तो डी का वैल्यू तो सवाल में दे दिया कितना, तीन, तीन ब्रैकेट क्लोज। अब यहाँ पे देख पा रहे होंगे दो से कितनी बार में कटेगा, छः बार में, तो यहाँ छः बार में काट दिया। अब दो को माइनस बीस से गुना करेंगे तो ये हो जाएगा माइनस चालीस प्लस, अब बारह में से एक गया तो ग्यारह और गुना में तीन, यानी कि कुल मिलाकर कितना आया माइनस चालीस और प्लस तैतीस, यानी कि छः गुना माइनस सात, राइट आंसर इज माइनस बयालीस। तो कुल मिलाकर आप देख पा रहे हैं चीज़ों को कि हम लोग इसका सॉल्यूशन कैसे करेंगे।
तो हम ये बोलना चाह रहे हैं कि अगर कुछ इस तरीके से सिचुएशन दिया हुआ रहता है और कुछ वैल्यू निकालना हुआ रहता है तो जो दिया गया वैल्यू है उसी से आपको दिमाग लगाना पड़ता है कि हम क्या करें। देखिए मैथ्स पढ़ रहे हैं तो मैथ्स में आपको थोड़ा सा तो सोचना ही पड़ेगा कि कौन सा फार्मूला यूज किया जाए, कौन सा लॉजिक लगाया जाए कि हम लोगों का जो ये वैल्यू है वो फट से निकल जाए, या फिर कौन सा रूल पे आए कि हम लोग इसका वैल्यू निकाल सकें, ठीक है। तो ये एग्जाम्पल नंबर थर्ड था। तो इतने सारे क्वेश्चंस किए, फार्मूला को देखें तो अब आपको आइडिया लग गया होगा कि किसी भी AP के सम को यानी कि योग को, AP के nवें पद का जोड़ को कैसे फाइंड आउट करते हैं, कैसे निकालते हैं, ठीक है। तो अब हम आपको लिए कुछ वर्क्स देना चाहते हैं। तो एच डब्ल्यू के तौर पे आपको कुछ वर्क्स करना है। वो वर्क्स ये करना है, आप NCERT के एक्सरसाइज वन फाइव पॉइंट थ्री को निकालिएगा। एक्सरसाइज फाइव पॉइंट थ्री को निकालना है। क्वेश्चन नंबर वन देखना है और वन में टोटल चार क्वेश्चन है और दूसरा में टोटल तीन क्वेश्चन है। तो पहला में जो चार क्वेश्चन हुआ, दूसरा में जो टोटल तीन क्वेश्चन हुआ, आप इन दोनों क्वेश्चन को कंफर्म तरीके से अच्छे से बनाना है, एकदम बनाना ही बनाना है, समझ पा रहे होंगे। यानी कि चार क्वेश्चन और तीन क्वेश्चन टोटल मिलकर हो गए सात क्वेश्चन, और इन सात क्वेश्चन का आपको खुद से बनाना है। उसमें सब में यही दोनों फार्मूला लग सकता है, क्योंकि अभी तक के हम लोग AP में तो दो ही फार्मूला पढ़ा भाई, एक ए एन का और एक एस एन का, ठीक है। ध्यान रहे ए एन को हम लोग एल भी सूचित करते हैं। पिछले दिन हम लोग याद नहीं पड़ा था बताने के लिए, आज बता दे रहे हैं। अंतिम पद को एल से भी सूचित करते हैं, एन से भी सूचित करते हैं, उससे कोई प्रॉब्लम नहीं है। किसी किसी बुक में आपको एल मिलता है, इसीलिए आपको जानकारी देना बहुत अहम है, ज़रूरी है। तो यहाँ पे एस एन का फार्मूला मिला, ए एन का फार्मूला मिला। तो दोस्तों आपको हम ये कहना चाहते हैं कि यही दोनों का फार्मूला यूज होगा किसी भी कंडीशन में। अब कहाँ पे कौन सा फार्मूला यूज करना है वो अपना दिमाग का यूज करके ही हम लोग करेंगे। हालांकि पहला का जो चार क्वेश्चन है, दूसरा का जो तीन क्वेश्चन है, इसमें कोई अदर फार्मूला नहीं, सिर्फ और सिर्फ एस एन का फार्मूला चलेगा। उसके बाद एक और है तीसरा क्वेश्चन, उसमें टोटल दोस्तों दस क्वेश्चन है। अब तीसरा के दस, दस क्वेश्चन में हम आपको ये नहीं बोल रहे हैं कि बनाना ही बनाना है, लेकिन ट्राई ज़रूर करना है दोस्तों, क्योंकि ट्राई करने वाला ही हमेशा जीतता है, कभी हारता नहीं है ट्राई करने वाला। तो आपको तीन का दस क्वेश्चन पे ट्राई करना चाहिए, राइट। अगर मान लिया कि कुछ क्वेश्चंस आपसे नहीं बनेगा तो आपको सिर्फ और सिर्फ मैसेज बॉक्स में लिख देना है कि तीसरा का दूसरा क्वेश्चन, आठवां क्वेश्चन, दसवां क्वेश्चन सर मेरे से नहीं बना, आंसर नहीं आया है। आप इसको ज़रूर वीडियोज में बनाइएगा, ज़रूर क्लास में बताइएगा, ताकि देखिए ये सब जो चीज़ें हैं ना, हमको पता चलेगा कि हाँ लोगों को कौन-कौन सी प्रॉब्लम है क्वेश्चन में।
अन्यथा हम करेंगे क्या कि तीन में से दस क्वेश्चन है तो हम दस क्वेश्चन थोड़ा ना बताएंगे, हम अपने हिसाब से सोचेंगे कि लोगों से कौन-कौन सा बन सकता है उसको छोड़ देंगे और बाकी जो नहीं बनने वाला है उसको हम बता देंगे। क्योंकि ये मेरा अपना सोच है, हम अपने खुद से सोच के बताएंगे। लेकिन अगर आपका फीडबैक आएगा कि सर तीसरा का ये ये क्वेश्चन आप कर दीजिए, बता दीजिए, तो हम उसको बता देंगे क्वेश्चंस को, ठीक है। तो हम ये कहना चाह रहे हैं कि वन टू को कम्प्लीटली तौर से बनाइए, तीसरा का दस क्वेश्चन है, दसों क्वेश्चन में ट्राई कीजिए। माना कि गलती होगा कुछ क्वेश्चंस में, आंसर नहीं आएगा। दोस्त हम है ना, हम किस लिए हैं, आपके हेल्प के लिए तो, लेकिन आपको ट्राई करना चाहिए। तो ये इन्हीं सब बातों के साथ आज के क्लास को यहीं तक एंड करते हैं। फिर मिलते हैं अगले क्लास में। धन्यवाद।